तकतगर कस्वे के रामदेवजी गली के नुकर पर नालियां कच्छरे से भरी पड़ी है पाली का प्रिश्वासन मौन नालियों के सफ़ाई नहीं होने से वोडवासियों में रोश व्यागते है सडकों पर फेल रहा है गंदा पानी लोगों को आने जाने में परिशानियों का सामना करना पड़ता है तकतगर कस्वे के वोड़ नंबर 22 में कई महीनों पहले सीसी सडक के निर्मान के दौरान नालियों में मलवा पढ़ने से नालियां चोक हो गई थी जिसके चलते हैं घरों से निकलने वाला गंदा पानी नालियों में नहीं जा रहा है रोड पर ही फेल रहा है पानी बोड़ वासियों ने कई बार पाली का प्रिशासन को भी अवगत करवाया है साफ सफाई के लिए पर अभी तक साफ सफाई नहीं थे बरसात के टाइम घुटने के उपर तक गली में पानी आ जाता है जिसमें चलना मुश्किर हो जाता है बाड नमबर 22 के पाश्रत राजी कुमावत ने पाली का परिशासन पर गंभीर आरोप लगाया है कि नगरपाली का बॉर्ड मीटिंग में रामदेव जी गली के नुकर पर क्रोस लगवाने की बात रखी गई थी पर मीटिंग के एक महिने बीट जाने के बाद भी अभी तक क्रोस का सुझाव नहीं लिया है पाली का परिशासन मोन है